अब question आता है designer क्या करेगा design करेगा synchronous counter और फिर मेरे move effect करेगा और बोलेगा किसी की mod value बता ठीक है तो उसके लिए procedure क्या होगा basically वो एक sequence लेगा अपने हिसाब से और उस sequence के हिसाब से synchronous counter design करेगा ठीक है उसने design करके मेरे ओपर fact दिया और बोला कि कितनी different state इस synchronous counter में possible है ठीक है नो क्या करना होगा procedure है write input and output in the form of a table write the corresponding connection keep some initial default state and make a horizontal line basically सबसे पहले उसने suppose ये synchronous counter उसने design करा ये clock दोनों को एक ही clock दे दी jk flip-flop उसने use करे दो ठीक है now अब क्या होगा सबसे पहले input output connection देखने है ठीक है write input and output in the form of a table तो j0 k0 j1 k1 q0 q1 ये लिख दिया ये output है ये input है now अब connection के इसाफ से j0 क्या है j0 is q1 bar j1 क्या है j1 is q0 bar k0 is 1 k0 is 1 ठीक है and k1 k1 क्या है k1 is also q0 bar ठीक है अब ये सब लिख दिया अब उसके बाद एक initial state assume करो q1 q0 की तो मैंने assume करी 00 assume कर लिया है मैंने ठीक है अब ये 00 है ये 00 है तो j1 k1 j0 k0 क्या हो जाएंगे j0 हो जाएगा 1 k0 1 j1 1 k1 b1 अब ये 1 1 1 1 1 क्या clock pulse का अंतजर कर रहे है जैसे ही clock pulse आएगा वैसे ही ये जो state है ये change होगी j0 k0 is 1 तो q0 will toggle तो ये 1 होके आ गया ठीक है फिर j1 k1 is 1 तो q1 toggle हो जाएगा नो ये 11 अब बैठ गया q1 q0 पे q0 q1 पे 11 बैठा हुआ है अब उसके साब से j0 k0 j1 k1 क्या हो जाएंगे 0 1 0 1 ठीक है इस के according ठीक है q0 है तो q0 q1 देखके k0 तो हमेशा वनी रहेगा q0 बार लिखा q0 बार j1 is q0 बार k1 is q0 बार j0 is q1 बार यहाँ पे लिख दिया अब ये inputs रखके में है clock pulse का इंतजार कर रहे हैं जैसे ही clock pulse आएगा ये input q0 q1 में change करेंगे तो 0 1 0 1 यानि की reset तो 1 becomes 0 j1 k1 00 यानि की no change यानि की 1 का 1 ही रहेगा ठीक है फिर उसके बाद इस 0 1 के साब से j0 k1 j1 k1 फिर से change होंगे and 0 1 1 1 state ले लेंगे फिर उसके बाद ये input जो है वो clock pulse का इंतजार करेंगे और जैसे ही ये वाली clock pulse आई ये input अपना effect दिखाएंगे output में तो 0 1 यानि की फिर से reset हुआ तो 0 का 0 ही रहेगा 1 1 यानि की toggle यानि की 1 का 0 बन जाएगा तो आपने क्या देखा फिर से वो ही state आ गई फिर से वो ही state आ गई तो ये फिर से repeat करेगा अब जियान रखना कि by default मैंने ये state लिया था और यहाँ पर horizontal line खीच देना अब number of different state कितनी हो गई 1 2 3 ये चौत्ती वाली repeat हुई तो 3 mod 3 counter हो गया गया है ठीक है ये objective में snack bd procedure को objective way में पूछने का तरीका है ठीक है अगर वो q0 q1 sequence पूछता है कि क्या sequence बनेगा ये क्या sequence generator है तो क्या होगा sequence बनेगा q0 q1 ले रहे हैं तो 0011 100 00 ऐसे से करके dot dot लगा देना ठीक है sequence 11 से भी चालू करके लिख सकते हो 00 से भी चालू करके लिख सकते हो कोई उसमें वो नहीं है अब अगर q1 q0 sequence पूछ रहा है तो उल्टा करके लिखना पहले q1 फिर q0 यानि कि 00 फिर 11 फिर 10 एंड फिर 00 ऐसे करके लिखना है ठीक है now basically यह 00 था initially पहली clock pulse आई तो यह हुआ दूसरी आई तो यह हुआ तीसरी आई तो फिर से उसी state में चला गया ठीक है अब objective way में यह भी पूछा जा सकता है 4 q1 फ्लस 2 q0 का sequence क्या होगा ठीक है तो 4 q1 4 q1 यानि कि 4 q1 यानि कि 4 into 0 4 into 0 प्लस 2 q0 यानि कि 0 आया फिर 11 रखोगे तो 4 यह 6 आएगा फिर उसके बाद ऐसे से करके यह 0 6 4 sequence बनेगा इसका sequence यह बनेगा कुछ और भी बूछ सकता है तो उसका sequence भी बनाके लिख सकते हैं फिर अगला question यह बन सकता है कि हमने क्या देखा पहली clock pulse आई तो यह आया दूसरी clock pulse पर यह आया तीसरी clock pulse पर repeat हो गया state तो 3 clock pulses के बाद state repeat हो रहा है ठीक है 333 clock pulses के बाद what is the state अगर initial state 00 है तो 333 clock pulses के बाद what is the state तो 3 clock pulses के बाद repeat हो रहा है and 333 is a fact is a multiple of 3 तो यानि कि repeat होके वही state आ जाएगी 334 बोला तो 333 पर यहाँ पर आ जाएगा 334 पर 11 state हो जाएगी 335 पर 01 हो जाएगी 336 पर फिर से चुकि वह 3 का multiple है तो फिर से 00 state आ जाएगी ठीक है भई यहाँ अब एक और चीज़ यहाँ आपने 00 by default लिया उसने question में नहीं दिया था अब इसमें आप observe करोगे state में 10 state नहीं आ रहा ठीक है तो अगर by default में यहाँ 10 state लेता तो 10 state में क्या होता प्रोसीजर करते आप और फिर से यही state 10 से किसी एक state में में आ जाता और फिर से यही cycle चालो हो जाती वापिस से ठीक है तो जो repeat हो रहा है वो आप modulus में count करोगे 10 state अगर आप लेते तो 10 state को count नहीं करना होता यह 10 लेके भी यही 3 state repeat करती तो यही 3 state आप क्या करते यही 3 state आप क्या करते मॉडिलस में count करते अगला question आता है यह है A flip-flop यह है B flip-flop यह है C flip-flop सब कुछ उसने designing करकी है J को QC से जोड़ा हुआ है J के 1 रखा हुआ है K को 1 रखा हुआ है K is equals to QA bar and J is 1 ठीक है Now if the initial state क्या QA is 1 तो QA को 1 देना है QB is 1 and QC is 0 तो यहाँ 1 यहाँ 1 यहाँ 0 नहीं लिखना है 1 1 0 लिखना है चुकि A B C की state दिया है ठीक है Now QA QB QC 1 1 0 यहाँ पे डैस चोड़ दो J A K A J B K B J C K C यहाँ डैस चोड़ दो अब 1 1 0 के हिसाब से इन कनेक्शन के हिसाब से यह क्या हो जाएगा J A 1 1 0 के हिसाब से यहाँ पे 1 1 आएगा यहाँ 0 1 यहाँ 1 0 अब जैसे ही clock pulse आएगी यह क्या करेंगे J के inputs state को change करेंगे तो 1 1 will change 1 1 का मतलब toggle होगा 0 1 यानी की क्या होगा QB will reset and this is यह set होगा फिर उसके बाद 001 के हिसाब से input में क्या बैट जाएगा 1 1 1 1 1 1 तो सारे toggle करेंगे तो 0 का 1 होगे 0 का 1 1 का 0 अब फिर से 1 1 0 state आगी तो एक clock pulse के बाद यह आया दूसरी clock pulse के बाद यह आगया so कितनी states है different two states है so this is modulo 2 counter ठीक है now two clock pulses required to get back to the same state after two clock pulses default state will repeat once again ठीक है तो two का कुछ भी multiple देता है 222 देता है तो फिर से repeat state आजाएगी 223 देता है तो यह वाली state आएगी 001 ठीक है क्या बोला उसने उसने क्या बोला number of clocks required to get back to the same value कितनी clocks required है पहली दूसरी दूसरी पर आती repeat हो गया यहां इसका answer हो गया 2 अब फिर से मैं repeat पर आ गया अब repeat करने के बाद उसने बोला what will be the current state after two clock pulses further दो clock pulse के बाद repeat हो गया फिर से 2 apply करी तो क्या state आएगी फिर से 2 apply करी तो फिर से वही state आजाएगी सो 110 विल रपीट ठीक है